हिमाचल चुनाओं को लेकर के अकसर थोड़ी चर्चा देश भर में कम होती है पहाडी राज्य है, कम सीटे आती है लेकिन इस बार क्यु चुनाओं खास है एक बहुत बड़ी हाइलाइट इस चुनाओं की वो है प्रधानमंत्री मोदी का एक फोन कॉल पधानमंत्री मोदी का एक फोन कॉल गया उनके पुराने साथी जो मासद मौजूद है इस वक्त क्रपाल परमार जो बीजेपी के पूर्व सांसद है पधानमंत्री मोदी ने क्रपाल जी को फोन किया वो वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत वाइरल है कॉंग्रेस उसको ले करके मोदी जी से लेके बीजेपी को घेर रही है प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि आप नॉमिनेशन विड्रॉ कर लिजेए क्रपाल परमार टिकेट ना मिलने के बाद बीजेपी से हिमाचल की फतेपुर सीट से निर्दलिय चुनाव लड़ रहे हैं मेरी बास सुन लिजे मोदी जी ने कहा कि मैं कुछ नहीं सुनूंगा मेरा तुम पर हक है मैं कुछ नहीं सुनूंगा परमार जी ने बोला हक तो मेरा भी है मोदी जी मेरा तुम पर हक है नहीं चलेगा ये पर्मार जी ने बोला कि मोदी जी नडडा जी ने मुझे जलील किया है 15 साल मोदी जी ने कहा सुन लीजी अगर तुम्हारी जिंदगी में मोदी का कोई रोल है तो पर्मार जी बोलते हैं बहुत रोल है अब क्रिपाल पर्मार जी हमारे साथ एक्सलियों से बात करने के लिए मौजूद है तो क्या प्रधान मंतरी मोधी जी का कॉल असल में आया था पहले तो उसकी पुष्टी कर लेते हैं कर प्रपाल जी बहुत लोग कह रहे हैं कि ये वीडियो फेक है गलत है आप बताईए क्या प्रधान मंतरी मोधी जी ने आपको फोन किया था किस तारीख को? 30 को 30 तारीख को पहले तो बाकी जोज़ों में कि प्रधान मंतरी मोधी जी से रिष्टा कितना पुराना है आपका? मेरा कोई 25 साल का जब वो हिमाचर प्रधेश के प्रभारी थे उस वक्त मैं हिमाचर प्रधेश का महमंतरी था तो हम लोग काफी हमने उनको ट्रेवल किया जो प्रभास जाते थे तो हम कही वार उनके साथ रहते थे तो मेरा उनके साथ प्रभारी क्रिश्टा है वो मेरे बड़े बजुर्गों के समान है और बड़े बजुर्गों नहीं मैं तो उनको देवतुल्य मानता हूं इसलिए मैंने कहा कि ये भागवान का अदेश है तो ये फोन कॉल की पुष्टी कर रहे हैं करपाल परिमार साब जो पूर सांसद दें बीजेपी के आप मोदी जी के इतने घनिष्ट हैं सब जानते हैं, हिमाचलों सब जानते ही हैं, अब पहले तो ये बताई कि मोधी जी ने फोन के उसके बाद आपने जो निर्दली चुनाव लड़ रहे थे बागी होके, आप घर बैट गए हैं कि चुनाव लड़ रहे हैं मैं लड़ रहा हूँ, क्योंकि पर सितियां ऐसी पैदा कर दी जी, मैंने उस दिन मोधी जी को भी कहा कि अगर आपका ये कॉल एक दिन पहले आ जाता, क्योंकि उन्टिस्ट को विड्रॉल थी तीन बज़े तक, अगर तीन बज़ने को पांच मिन्ट पे भी आ जाता हो, तो मै उनकी बात पूरी भी ना सुनता, मैं कहता जी हो गया और मैं विड्रॉल कर लेता, लेकिन उन्होंने कहा कि मुझे आज बताया गया, उस वक्त मेरा बैलेट पे नाम आ चुका था, विड्रॉल का समय खत्म हो चुका था, अगर मैं चुनाप से हट जाता, तो मेरे नाम पे अगर दस बीस बोट पड़ जाते, तो सारी जिंदिकी के लिए मेरे जो एक लंक थाबित होता, तो पिर आपने कहा कि लड़ी लो फिर, लड़ी लो मेरे पास चारा कोई नहीं था कि अगर वो पहले मेरे को कॉल आ जाती तो निश्चित रूप से, एक सेकंड भी ना लगात हो कि इसको बिल्कुली खत्म करतो, और ये मेरे साथ पिछले कही सालों से हो रहा था, और खास करके जब 2017 में मेरे को टिकट मिला, उसके बाद तो जलालत की परकाश्टा हो गई, कि मैं कैसे जी रहा था और कैसे मैं मरमर के जी रहा था, तो आप आपने पार्टी, मतलब अपने चुनाओं के लिए, बताइए दर्शु, आप परचार कर रहे हैं, मैं फाइट में हूँ, बीजेपी का जो ओफिशल कैंडिडेट है, वो फाइट में नहीं है, मारा और कॉंगर्स का मुकाबला है, आप कि इतनी बेसिते किसने की, आप किस से इतना अदाहात हैं, य लोग ने मेरे खिलाफ साजिश की, ये कौन लोग हैं? नहीं, दिखो ना, परदेश तर पे तो दो तिन लोग हैं, लेकिन जब सारा मामला जाता तो नड़री के पास जाता था, नड़री मेरे बच्पन के साथी हैं, हम यूनिवस्टी में कठे पड़े हैं, चार साल हम एक स साथ साले कमरों में रहे हैं, और दोजार सत्रा में टिकेट मिलने के बाद, वो पता नहीं क्या हुआ कि मेरे दोस्ती सारे दुश्मन हो गए, दोजार सत्रा में एक रैवल को खड़ा किया यहां पे, उसकी उसको फंडिंग की गई, स्टेट प्रेजिट आके उसको खड़ा सरकार में, जो सत्ताधारी लोग थे, मुख्य मंतरी से लेकर मंतरी मिंडल तक, वो सारे मेरे सामकालीन थे, मेरे सामकश थे, लेकिन मैं चुनाब बारांसो बोटों से हार गया, तो इसका इतना फर्क पड़ गया, कि मैं इस सरकार में किसी बोर्ड कॉर्परेशन का मेंबर तक नहीं है, आपने टिकेट मांगा था, इस बार मांगी रहे थे? नहीं, पिछे जो मेरे जिन से मैं हारा था, जो आदरी सुजान सिंग पठानी है, जो कॉंगर्स के मिल लेते, उनका पिछले साल देहां तो गया था, पिछले साल लूप चुनाब हुआ, उप चुनाब मे उसी बुल देब्ठाकर को जो मेरे खिलाप लड़ा था, उसको पार्डि मिला के टिकर दे दिया, जो आपको नहीं दिया, मेरे को नहीं दिया, फिर Hybrid ने मेरे से बात की, कि नहीं, तुम्हें चुनाब नहीं लड़ना है, मैंने चुनाब नहीं लड़ा, फिर मुख्यमंतरी चार जिरो का अर्जवल्ट आया और मुझे एक पार्टी ऑफिस से फोन कॉल आता है कि जो चौबिस तरीक को पदा दिकारनी के बैटरक होने वाले उसमें आप नहीं आएंगे तो मैंने उसको पूछा भी क्यों नहीं आएंगे कि यह उपर से देश है मैं किस ने का है तो मैंन पद पे रहते हुए मुझे मीटिंग से नहीं रोक सकते हैं अगर मैं मीटिंग में अगर मैं पदादिकारी हूं तो मैं पदादिकारी के मीटिंग में आऊंगा अगर आप मुझे रोकते हैं तो फिर जेल उस्तिफा मैंने एक लाइन का उस्तिफा उनको भी दिया फिर बब लटरूँगा, दो मुझे बताा हो की क्यों क्यों नहीं तो अब आप चुनाओ लटे रहे हैं और आप कह रहे हैं si की तो लटाई में ही नहीं है नहीं है लटाई में वो वो इतना बदनाम अत्मी है को जहां गाओं में जाते हैं गया कोई उसका शिकार मिल जाता है उसका विक्टिम मिल जाता है तो यह बताए परमार साब अगर मालीजे कल नतीजे नहीं आए अब चुनाओ जीत जाते हैं अब लट रहे हैं तैयारी से लट रहे हैं पूरा जोर लगा रहे हैं प्रदान अंतरी मुधी का कॉल भी आया आपने ब चाली साल जिन्दगी का टू थर्ड होता है लेकर आप बहुत सबोधस आदमें हैं पुद्धान मंतरी मोधी के कॉल आने के बाद चुनाओ भी अब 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 लड़ रहे हैं घर बैठ जाता आदमी कमरें बंद हो जाता आदमी प्रशार करता है कि मुझे वोट मत देना आप लड़ रहे हैं अच्छे से तो ये भी आपकी एक आप कल्पमा करके देखिए कि 40-40 साल में जिस आदमी ने कुछ नहीं मांगा जो मिल गया तो मिल गया नहीं मिला तो नहीं मिला जिस आदमी ने कोई विवाद नहीं खड़ा किया जिस पर कोई औरोप नहीं है शानती स शलींता से पार्टी का काम करता है पच्छी साल से लगातार परदेश का पता दिकारी है राजसाबा का सांसद रहा है वहां भी परफॉर्म करके दिया है पार्टी की बड़ी बड़ी रैलियों को जोजन किया है जो भी कामें कारे करता हो करना होता किया है अगर मैं इस हालत में पहुंचा हूँ तो आप मेरे दिलपी की चोट को समझीए ना कि मुझे इतना मारा गया कि मेरा एहसास खत्म हो गया और जब मेरे भगवान की कॉल आई तो मैं उसको जवाब देने के काबिल नहीं रहा था अब ही देखे मोदी जी की तस्वीर वहां लगी होई आप घर में मोधी जी से बात कि उनुने आपनी सारी बात रखी कि जो आठीक है वह अच्छा ठीक है मनु सिंग्वी साब यह कह रहा है कि पदान मंतरी मोधी को कोई काम नहीं है बड़ी बदनामी भी हो रही है वैसे ये model code of conduct का उलंगन भी है सर पदान मंतरी पत के नहीं नहीं सर पदान मंतरी पत पर रहकर कि आप किसी कैंडिडेट को फोन नहीं कर सकते हैं बड़ा करने के लिए model code of conduct का उलंगन भी है नहीं नहीं है ऐसा है कि उन्होंने किसी कैंडिडेट को फोन नहीं किया है उन्होंने किरपाल परमार को फोन किया है अरे सर आप जजबाती हो रहे हैं मैं जजबाती नहीं हो रहे हैं मैं टेक्निकल और लीगल जवाब दे रहा हूं आपको उन्हों ने अपने समन्दों के अधार पे फोन किया है उन्हों ने उनका जो मेरे पे हाक है उसके कारण फोन किया है अगर आप कहेंगे कि उनका हाक है तो तुम चुनाब के लड़ रहे हैं तो कहरे हैं बागियों को तत्थे दे सकता हूं कि मेरे उनके रिलेशन कैसे है और अगर मैं चुनाब लड़ रहा हूं तो उन्होंने जो किया वो बजुर्गों का हक था और मैं जो कर रहा हूं वो बच्चों का हट है करपाल परमार साहब इतने साल सीजन पॉलिटीशन है वैसे जो हमारा अनुभव है उसके मताबिक करपाल परमार साहब की जगे कोई और होता पुदामंतरी मोधी का फोन आता तो कमरा बंद कर लेता और प्रचार करता कि मैं वोट नहीं मांगूँगा मुझे वोट मत दीजे लेकर करपाल परमार साब सांसद रहे हैं उनकी अपनी समवेधनाए हैं उनका यहाँ पर परिसितिया हैं और वो चुनाओ लड़ रहे हैं और कह रहे हैं कि वो चुनाओ जीत करके आएंगे तो ये हिमाचल चुनाओ की जबसे बड़ी हाइलाइट करपाल परमार जी और पुदान मंतरी मोधी का फोन कॉल बन गया है इसको लेकर के तमाम आरो प्रत्यार भी लग रहे हैं और आज निती है जायस है सेयोगी अशुक माले के साथ फतेपुर से स्वारब शुक्ला एंडी टीवे इंडिया